नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa हेल्थ चैनल में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, बहुत सारे जो आयुर्वेदा से या नेचुरोपैथी साइड से या योग वाली साइड से वो शुगर को एक स्कैंडल ही मानते हैं कि शुगर जो है ये एक स्कैंडल है और ये जो है शुगर जो है वो जड़ से चली जाती है। लेकिन दूसरी तरफ एलोपैथी वाले जो डॉक्टर लोग हैं वो ये कहते हैं कि ये कभी नहीं जाएगी और उनका कथन जो है वो बिल्कुल सत्य है। जो एलोपैथी डॉक्टर जो बोलते हैं कि ये ठीक नहीं होती है, दरअसल में ये एक एंडोक्राइन डिसीज़ है। जिस तरह हमें थायराइड हो जाता है, शुगर हो जाती है, जो अंतःस्रावी ग्रंथियां जो हैं वो जब वो हार्मोन सक्रिय करती हैं, जिस तरह थायराइड है या आपका एड्रिनल ग्लैंड है, तो एलोपैथी में अभी तक ऐसी दवाई नहीं बनी है कि उन एंडोक्राइन डिसीज़ को ठीक कर सके या उस ग्लैंड के जो हार्मोन सक्रिय होते हैं, जो हार्मोन छोड़ते हैं, कम छोड़ते हैं, ज़्यादा छोड़ते हैं, उनको कैसे ठीक किया जाए। और ये जो हार्मोन का कम छोड़ना या ज़्यादा छोड़ देना, ये एक बीमारी बन जाती है। दोस्तों, मैं उदाहरण दूंगा इस वीडियो के माध्यम से कि जिन लोगों को थायराइड है या हाइपोथायराइड है, तो जब वो कुछ समय तक एलोपैथी दवाई खाते हैं, कुछ एक केसेस में आपने देखा होगा कि जो हाइपोथायराइड है, जैसे जिस थायराइड में आदमी या औरत जो है मोटी हो जाती हैं, वो कन्वर्ट हो जाता है हाइपरथायराइड में। तो अगर देखा जाए तो एलोपैथी में जो शुगर है हमारी, उस चीज़ का ट्रीटमेंट नहीं है और इसलिए वो अपने हिसाब से बिल्कुल ठीक बोलते हैं, क्योंकि उनके पास या उनकी थ्योरी में इस चीज़ का इलाज नहीं है। लेकिन आयुर्वेदा के अंदर, नेचुरोपैथी के अंदर, योग के अंदर इसका इलाज जो है वो संभव है। दोस्तों, मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि ये जो जितने भी हम लोग नुस्खे यूज़ करते हैं, उसका एक बहुत बड़ा कारण है कि आप मेथी दाना खाओ, या जामुन की गुठली खाओ, या फिर करेले के बीज खाओ, चिरायता खाइए, नीम खाइए। तो दरअसल में दोस्तों आज आपको ये इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करूँगा कि जितनी भी चीज़ें हैं ये हमारी बॉडी में करती क्या हैं। तो दोस्तों अब आगे बढ़ने से पहले मैं सभी माता भाइयों बहनों से निवेदन करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों जो भी आप जिस प्रकार मेथी दाना आप ज़्यादा खा रहे हैं, मान लिया शुरू में वो आपकी शुगर को कंट्रोल ज़रूर करेगा, लेकिन उससे क्या हुआ कि आपके लीवर में गर्मी हो जाएगी और जब आपके लीवर में गर्मी हो जाएगी तो आपकी शुगर कंट्रोल करने की बजाय फिर वो बढ़ना शुरू हो जाएगी। और इसका मेथी का एक और साइड इफ़ेक्ट मैं बताता हूँ आपको। मेथी जो है वो एक तीव्र वातनाशक है। जितने भी हम तीव्र वातनाशक चीज़ें खाएंगे हमारा शरीर जो है वो सूखता चला जाएगा, यानी कि हमारा जो शरीर है कमज़ोर पड़ता जाएगा। और ये ठीक है कि जितना हम कड़वी चीज़ें खाते हैं, जैसे नीम हो गया, करेला हो गया, तो दोस्तों ये ठीक है कि पेनक्रियाज की जो खुराक है वो कड़वी चीज़ है, लेकिन कड़वी चीज़ भी, अधिक कड़वी चीज़ें भी वातनाशक हैं, आपके शरीर को ये सुखाना शुरू कर देती हैं। और इसमें एक और भेद होता है, कुछ चीज़ें ठंडी तासीर की होती हैं लेकिन कड़वी भी होती हैं, और कुछ चीज़ें जो होती हैं वो कड़वी होने के साथ साथ तीव्र गर्मी भी पैदा करती हैं, यानी कि पित्त रोग को, यानी कि हमारे पित्त को बढ़ाती हैं। तो जिस प्रकार मैंने आपको समझाया कि ये जो जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे आप मेथी दाना, गुठली, ये वो खा रहे हैं, वो सिर्फ एक ही काम करती है। जो आपके मैंने बहुत सारे लोग मुझे अपने नुस्खों के वीडियो भेजते हैं कि हम ये खाते हैं जी, हमने ये पाउडर बनाया, वो पाउडर बनाया है, लेकिन दरअसल में वो कुछ टाइम के लिए आपकी शुगर को थोड़े समय के लिए नियंत्रण कर सकते हैं, यानी कि हमारे ब्लड में जो शुगर लेवल है उसको थोड़ा बहुत कम कर सकता है, लेकिन हमारी शुगर को जो है वो जड़ से ठीक नहीं कर सकता। इसके पीछे कारण ये है कि जब तक हम अपने जो डाइजेस्टिव सिस्टम है जो हमारी नाभि का केंद्र बिंदु है, मैं हर जोर वीडियो के अंदर जोर डाल के कहता हूँ कि नाभि जो है, हमारे जो एड्रिनल ग्लैंड है, वो जो एड्रिनल ग्लैंड है एक ही ग्लैंड है जो सिर्फ डाइजेस्टिव सिस्टम को देखता है, बाकी हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को कोई भी ग्लैंड नहीं देखता है। तो जब तक हम उस सिस्टम को ठीक नहीं करेंगे तब तक ना आपका पैनक्रियाज एक्टिवेट होगा, ना वो इंसुलिन ज़्यादा बनाएगा, ना वो ठीक ढंग से अपना कार्य कर पाएगा। और जब तक आपका एड्रिनल ग्लैंड जो है वो एक प्रॉपर रूप से काम करना शुरू कर देगा, वो एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट तभी होगा जब आप डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक करेंगे। बहुत सारे लोगों को मैंने अक्सर देखा है कि अचार, तली चीज़ें वो ज़्यादा खाते हैं और उनका ये मानना है कि हम अचार खा रहे हैं तो हमें शुगर है तो अचार से तो कोई लेना देना नहीं है। बिल्कुल है, क्योंकि अचार जो है इसका एक बहुत बड़ा कारण है, ये अधिक अचार जो है वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को भी ख़त्म करता है, मतलब उसको फेल करता है। जितनी हम तली चीज़ें खाएंगे ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को बिल्कुल फेल कर देता है। और जब तक आप ये चीज़ें नहीं छोड़ेंगे तब तक आपकी शुगर जो है वो कभी भी नहीं जाएगी, ये मैं लिख कर देता हूँ। दोस्तों हाँ, ये जो शुगर है ये ठीक है, इसमें medicine भी चलती हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये किसी हद तक कंट्रोल में रहें तो ये अपने हाथ में है, आपके अपने हाथ में है। आप इस तरह से खाना खाइए या उस चीज़ को अपनाइए जो चीज़ आपको शीघ्र डाइजेस्ट होती है और आपका पाचन तंत्र जो है वो पावरफुल हो जाता है, आपका पैनक्रियाज अपने आप एक्टिवेट जो है होने लग पड़ता है। दूसरा, मैंने अक्सर ऐसे लोग भी देखे हैं कि मान लिया वो कोई मान लिया को प्रयोग भी कर रहा है, शुगर लेवल ठीक आ रहा है, एक आधा महीना उन्होंने देख लिया कि हमारी शुगर ठीक हो गई, उसके बाद भी वो तुरंत से जो पहले वाला उनका खान पान का तरीका था उसी के ऊपर आ जाते हैं और दोबारा से शुगर जो है उनको घेर लेती है और फिर उनके मन में विश्वास बन जाता है कि शुगर जाती ही नहीं है। और एक चीज़ और, शुगर को ठीक होने के बाद मान लिया आपकी शुगर नॉर्मल चल रही है तो कम से कम इसके लिए एक डेढ़ साल परहेज से रहना चाहिए। और दोस्तों अगले वीडियो में जो मेरा अगला वीडियो आएगा उसके अंदर बताऊंगा मैं आपको क्या खाना चाहिए, जिससे आपकी जो शुगर है वो नॉर्मल रहे और किस तरह खाना चाहिए ये अगले वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ। तब तक के लिए दोस्तों आ, मैं आपसे आगे लेता हूँ। और मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।